FC Goa और Mumbai City FC बुधवार को आईएसएल में एक दूसरे का सामना करने के लिए तैयार हैं, लेकिन उससे पहले एक टीम की ओर से जासूसी के आरोप ने बड़े पैमाने पर विवाद पैदा कर दिया है। Mumbai City FC और FC Goa के बीच आज रात के high voltage Indian Super League ISL से पहले दोनों पक्ष खुद को एक बदसूरत ऑफ फील्ड लड़ाई में शामिल पाते हैं। FC Goa ने Mumbai City FC पर जासूसी का आरोप लगाया है। रिपोर्टों के अनुसार Mumbai City क्लब के एक विश्लेषक को कथित तौर पर mumbai football arena में होने वाले खेल से पहले टीम के प्रशिक्षण सत्र का वीडियो बनाते हुए देखे जाने के बाद FC Goa ने शिकायत भी दर्ज कराई है। टाइम्स ऑफ इंडिया की एक रिपोर्ट में बाद में दावा किया गया कि Mumbai City के विश्लेषक को FC Goa के प्रशिक्षण मैदान के सामने एक होटल में देखा गया था। ये पता चला है कि यह मैदान उस पिच का स्पष्ट दृश्य प्रस्तुत करता है जहां FC Goa के coach Manolo Marquez set piece चालों पर विशेष ध्यान देने के साथ अपनी टीम को प्रशिक्षण दे रहे थे। FC Goa कथित तौर पर मुंबई के बांद्रा पश्चिम में नेविल डिसूजा मैदान में प्रशिक्षण ले रहा था।